नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। सिंधु बॉर्डर हत्या में चार आरोपी पकड़े गए। कुंडली बॉर्डर पर दो निहंगों ने सरेंडर किया। निहंग नारायण और सरबजीत पहले ही सरेंडर कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, सिंघू बॉर्डर पर तरन तार के गाँव चीमा के रहने वाले लखबीर सिंह की हत्या के मामले में चार आरोपी सरेंडर कर चुके हैं। शनिवार शाम को पुलिस ने भगवंत सिंह और गोविंद सिंह नाम के दो निहंगों ने कुंडली बॉर्डर पर सरेंडर किया। सरेंडर से पहले दोनों ने डेरे में श्री गुरु ग्रंथ साहिब के सामने अरदास की। शनिवार शाम को सरेंडर करने वाले निहंगों को लेने के लिए सोनीपत पुलिस की एक टीम रात लगभग आठ बजे सिंघू बॉर्डर पर निहंगों के डेरे में पहुँची थी और करीब 45 मिनट बाद दोनों को वहाँ से लेकर निकली। सिंघू बॉर्डर पर शुक्रवार सुबह हुई लखवीर सिंह की हत्या में अब तक कुल चार निहंग सरेंडर कर चुके हैं। इनमें से सरबजीत सिंह ने हत्या के 15 घंटे बाद शुक्रवार शाम को ही सिंघू बॉर्डर पर सरेंडर कर दिया था, जबकि तीन निहंगों ने शनिवार को समर्पण किया। शनिवार को नारायण सिंह ने अमृतसर में और भगवंत सिंह और गोविंद सिंह ने सिंघू बॉर्डर पर कुंडली पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। दिल्ली के निहंग नारायण सिंह को सरेंडर के बाद अमृतसर के देवीदासपुरा गुरुद्वारे के बाहर से हिरासत में लिया गया। पुलिस ने कहा कि नारायण सिंह के अमृतसर पहुँचने की खबर मिलते ही इलाके को घेर लिया गया था। गुरुद्वारे से बाहर निकलते ही पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। वहीं सबसे पहले सरेंडर करने वाले सरबजीत को सिंघू बॉर्डर के डेरे से ही हिरासत में लिया गया था। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, निहंग नारायण सिंह ने कबूल किया कि उसने मरने वाले लखबीर सिंह का पैर काटा। निहंग ने बताया कि वह दशहरा मनाने के लिए अमृतसर से निकला था। शुक्रवार सुबह करीब पाँच बजे सिंघू बॉर्डर पर पहुँचा। वहाँ इकट्ठे हुए लोगों ने उसकी गाड़ी पर हाथ मारने शुरू कर दिए। बाहर निकल पर निकलने पर लोगों ने बताया कि लखबीर ने गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी की है। उसने वहाँ मौजूद लोगों से पूछा कि क्या लखबीर अब तक जिंदा है। उसने जब लखबीर को देखा तो उसका हाथ कटा था। इसके बाद नारायण ने तलवार से लखबीर का पैर भी काट दिया। आधे घंटे बाद उसकी मौत हो गई। वहीं अमृतसर में गिरफ्तार किए गए निहंग नारायण सिंह ने कहा कि लखबीर सिंह ने गुरु का अपमान किया था, इसलिए उन्होंने जो किया ठीक किया। अब सरबजीत सिंह कसूरवार है तो मैं भी कसूरवार हूं। मैंने भी सरबजीत सिंह का उतना ही सहयोग किया है। 2014 से गुरुओं का अपमान हो रहा है। गुरु ग्रंथ साहिब के अपमान की कितनी घटनाएँ सामने आ गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमित शाह ने कहा सावरकर जैसी देशभक्ति की भावना किसी और में नहीं थी, सवाल उठाने वालों को शर्म करनी चाहिए। जी हां दोस्तों, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भारत और इसके स्वतंत्रता संग्राम के लिए वीडी सावरकर की प्रतिबद्धता पर संदेह करने वाले लोगों पर पलटवार करते हुए शुक्रवार को कहा कि स्वतंत्रता सेनानी की देशभक्ति और वीरता पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों को कुछ शर्म करनी चाहिए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में कहा था कि एक सम्मानित हिंदुत्व विचारक वीडी सावरकर ने महात्मा गांधी की सलाह पर अंग्रेजों के समक्ष दया याचिका दाखिल की थी, जिससे विवाद पैदा हो गया था।
उसके बाद शाह की यह टिप्पणी आई है। गृह मंत्री ने कहा था कि मेरा मानना है कि वीर सावरकर जैसी देशभक्ति की भावना किसी और में नहीं थी। अपना रुख बदले बिना समाज के विरोध का सामना करते हुए कठिन परिस्थितियों में खुलकर अपने विचार रखे। मुझे लगता है कि बहुत कम लोगों में वह साहस है जो उनके पास था। अमित शाह ने कहा कि इस जेल में तेल निकालने के लिए कोलू के बेल की तरह पसीना बहाने वाले और आजीवन कारावास की दो सजा पाने वाले व्यक्ति की जिंदगी पर आप कैसे शक कर सकते हैं? शर्म करो। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस जेल में भारत के लंबे स्वतंत्रता संग्राम के दौरान सैकड़ों स्वतंत्रता सेनानियों को कैद किया गया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, केरल में भारी बारिश से हाहाकार, कई जिलों में रेड अलर्ट, बाढ़ और लैंडस्लाइड से छह की मौत, दर्जन भर हुए लापता। जी हां दोस्तों, केरल में भारी बारिश की वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम विभाग ने छह जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिया है, जबकि सात जिलों के लिए ऑरेंज और दो जिलों में येलो अलर्ट जारी है। वहीं दोस्तों, केरल के वायनाड से सांसद राहुल गांधी ने ट्वीट कर लोगों से सुरक्षित रहने के लिए कहा है। वहीं इडुक्की जिले के कोट्टायम और कोक्कयार में भूस्खलन और बाढ़ जैसी स्थिति के चलते छह लोगों की मौत हो गई। इसके अलावा एक दर्जन भर लोग लापता हो गए हैं। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने स्थिति का जायजा लेने के लिए शाम को एक आपातकालीन बैठक बुलाई। राज्य के अधिकारियों ने राज्य के पहाड़ी इलाकों में रात के समय आवाजाही पर प्रतिबंध लगा दिया है। भारतीय मौसम विभाग ने केरल के छह जिलों में अत्यधिक भारी बारिश का अनुमान जताया है। दक्षिणी राज्य में बारिश से संबंधित घटनाओं में कई लोग घायल और विस्थापित हुए, जहां कई जिलों में बांध अपनी पूरी क्षमता के करीब हैं और पहाड़ी इलाकों में छोटे शहर और गांव बाहरी दुनिया से पूरी तरह से कट गए हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रूस में कोरोना वायरस से हाहाकार, पांच दिनों में पांच हजार मौतें, फिर भी लोग नहीं लगवा रहे वैक्सीन। जी हां दोस्तों, रूस में पहली बार कोरोना वायरस से एक दिन में मरने वालों की संख्या एक हजार के आंकड़े को पार कर गई है। देश में संक्रमण के मामलों में वृद्धि हुई है। वह बीते पांच दिन का हिसाब लगाएं तो वह पांच हजार मौतें हो चुकी है। दोस्तों, राष्ट्रीय कोरोना वायरस कार्य बल ने शनिवार को बताया कि एक हजार दो लोगों की आज मौत हुई, जो शुक्रवार को बताए गए आंकड़े नौ सौ निन्यानवे से ज्यादा है। वहीं दोस्तों तैंतीस हजार दो सौ आठ नए मामलों की पुष्टि हुई है, जो कि एक दिन पहले के आंकड़ों से एक हजार ज्यादा है। दोस्तों, रूस में पिछले कुछ सप्ताह में संक्रमण के हर दिन होने वाली मौतों का रिकॉर्ड कई बार टूटा है, लेकिन सरकार अब भी कड़े प्रतिबंधों को लेकर कतरा रही है। अधिकारियों ने टीकाकरण की गति लॉटरी, बोनस और अन्य फायदे देकर बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन टीकाकरण को लेकर लोगों के मन में कई तरह की शंकाएं हैं, जो अब भी अधिकारियों की कोशिश में बाधा डाल रही है। सरकार ने इस सप्ताह बताया था कि देश की चौदह पॉइंट छह करोड़ आबादी में से करीब उनतीस प्रतिशत आबादी का टीकाकरण पूरा हो चुका है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिवंगत अलगाववादी नेता सैयद अली शाह गिलानी के पोते को सरकारी नौकरी से कर दिया गया बर्खास्त। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान समर्थक अलगाववादी नेता सैयद अली शाह गिलानी के पोते को जम्मू कश्मीर में कथित तौर पर आतंकवादी गतिविधियों को प्रोत्साहन देने के लिए शनिवार को सरकारी नौकरी से निकाल दिया गया। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। सरकार ने डोडा के एक शिक्षक को भी नौकरी से निकाल दिया है। अधिकारियों ने बताया कि अनीस उल इस्लाम अल्ताफ अहमद शाह उर्फ अल्ताफ फंटूश का बेटा है और उसे संविधान के अनुच्छेद 311 के तहत विशेष प्रावधान का इस्तेमाल कर नौकरी से निकाला गया है। इस्लाम को 2016 में शेर कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र में शोध अधिकारी नियुक्त किया गया था। अनीस उल इस्लाम की बर्खास्तगी का आदेश आर्टिकल 311 के तहत जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने दिया। उन्होंने कटवा के डोडा के स्कूल में शिक्षक के तौर पर अपनी सेवाएं दे रहे फारूक अब्दुल भट्ट को भी नौकरी से निकालने का आदेश जारी किया। उनका भाई मोहम्मद अमीन भट्ट आतंकी बन गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में सोनिया गांधी की नसीहत, मैं फुल टाइम अध्यक्ष हूं, मीडिया के जरिए न करें बात। जी हां दोस्तों, देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय पर आज कांग्रेस वर्किंग कमेटी यानी कि सीडब्ल्यूसी की बैठक हो रही है। सोनिया गांधी सीडब्ल्यूसी मीटिंग की अध्यक्षता कर रही है। मीटिंग में गांधी परिवार और जी तेईस नेताओं के बीच टकराव देखने को मिला। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग में बिना नाम लिए कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने जी तेईस के नेताओं पर निशाना साधा। सोनिया गांधी ने इन नेताओं को नसीहत दी। सोनिया गांधी ने कहा कि मैंने हमेशा स्पष्टता की सराहना की है, मीडिया के माध्यम से मुझसे बात करने की कोई जरूरत नहीं है। इसके बाद उन्होंने आगे कहा कि मैं ही कांग्रेस की पूर्णकालीन और कार्यशील अध्यक्ष हूं। संगठन में चुनाव का खाका के सी वेणुगोपाल सबके सामने रखेंगे। दोस्तों, सूत्रों के अनुसार सीडब्ल्यूसी मीटिंग में पार्टी अध्यक्ष और संगठन का चुनाव कराने, किसान आंदोलन, अगले साल पांच राज्यों में होने वाले चुनाव की तैयारी और महंगाई पर चर्चा हो रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, भुवनेश्वर से जयपुर तक के लिए इंडिगो की डायरेक्ट फ्लाइट 2 नवंबर से होगी शुरू। जी हां दोस्तों, हवाई यात्रा का बेसब्री से इंतजार कर रहे लोगों के लिए राहत की खबर है। Budget airline company IndiGo Odisha के भुवनेश्वर को राजस्थान के जयपुर से जोड़ने वाली डायरेक्ट फ्लाइट 2 नवंबर को शुरू करेगी। Civil aviation minister Jyotiraditya Scindia ने यह जानकारी दी है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को हाल ही में लिखे पत्र में सिंधिया ने कहा कि भुवनेश्वर जयपुर रूट पर इंडिगो एयरलाइन सप्ताह में तीन फ्लाइट्स का परिचालन करेगी। प्रधान ओडिशा से ही आते हैं। ओडिशा सरकार इस रूट पर फ्लाइट की मांग कर रही थी। प्रधान ने इस बारे में 17 सितंबर को सिंधिया को पत्र लिखा। सिंधिया ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि मंदिरों के शहर भुवनेश्वर और गुलाबी नगरी जयपुर के बीच संपर्क से पर्यटकों की आवाजाही बढ़ेगी। इससे दोनों राज्यों में आर्थिक गतिविधियों को प्रोत्साहन मिलेगा।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, विराट कोहली ने कहा धोनी आए तो जोश बढ़ जाएगा। यह भी बताया कि चहल को क्यों किया टीम से बाहर। जी हां दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के से पहले टीम के बारे में उठने वाले हर जवाब दे दिए। उन्होंने वर्ल्ड कप से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके टीम के चयन, महेंद्र सिंह धोनी के मेंटर बनने और आईपीएल में हार के बारे में हर सवाल का जवाब दिया। विराट कोहली ने बताया कि युजवेंद्र चहल को टीम से बाहर रखने का फैसला सबसे कठिन था, लेकिन टीम मैनेजमेंट और सेलेक्टर्स दोनों ही इस पक्ष में थे कि टीम में राहुल चहर को रखना है। जब राहुल को टीम के अंदर रखा जा रहा था तब चहल के लिए जगह नहीं बची। कोहली ने बताया कि मैनेजमेंट और चयनकर्ताओं ने दोनों के हालिया बॉलिंग के रिकॉर्ड देखे और पाया कि राहुल चहर ज्यादा प्रभावी बॉलिंग कर रहे हैं, इसलिए उन्हें टीम में रखना ज्यादा उपयोगी साबित हो सकता है। वहीं दोस्तों, वर्ल्ड कप टीम के ऐलान होने के बाद से आर अश्विन और भुवनेश्वर कुमार के सिलेक्शन पर सवाल उठ रहे थे, इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी पूछे गए। इस पर कोहली ने कहा कि अश्विन का सिलेक्शन इस आधार पर किया गया कि वो सफेद बॉल आने के बाद से काफी अच्छा कर रहे हैं। फिर जडेजा के साथ एक अनुभवी स्पिनर की दरकार थी, जिसके लिए अश्विन बेहतर नाम नहीं था। भुवनेश्वर कुमार को चुनने के पीछे की वजह उनकी किफायती बॉलिंग है। कोहली ने कहा कि भुवी ने लगातार किफायती बॉलिंग की है, उन्होंने इसका नजारा आईपीएल में भी दिखाया। वहीं दोस्तों, धोनी के मेंटर बनने के बारे में उन्होंने कहा कि उनके लिए महेंद्र सिंह धोनी एक बड़ी ताकत है। उनके टीम से जुड़ने की खबर पाकर पूरी टीम में उत्साह दौड़ गया था। ये और ज्यादा बेहतर हुआ कि वो एक आईपीएल जीत कर आ रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिका जाने का इंतजार कर रहे भारतीयों के लिए आई अच्छी खबर, बस करना होगा छोटा सा काम। जी हां दोस्तों, अमेरिका जाने का इंतजार कर रहे भारतीयों के लिए अच्छी खबर आई है। जो बाइडेन प्रशासन ने विदेशी नागरिकों की एंट्री को लेकर नई नीति की घोषणा की है। नई नीति 8 नवंबर से लागू होगी, जिसके तहत वैक्सीनेशन करवा चुके लोगों को ही देश में प्रवेश दिया जाएगा। विदेशी नागरिकों को विमान में सवार होने से पहले पूर्ण टीकाकरण के साथ ही 3 दिन पहले की नेगेटिव कोरोना रिपोर्ट भी दिखानी होगी। सीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार नई नीति के तहत पूरी तरह से वैक्सीनेशन करवा चुके विदेशी 8 नवंबर से अमेरिका की यात्रा कर सकते हैं। अमेरिकी प्रशासन के इस कदम से उन लोगों को फायदा मिलेगा जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज लगवा ली है और अमेरिका जाना चाहते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, कोरोना महामारी के कारण मार्च 2020 से गैर जरूरी यात्राओं पर प्रतिबंध लगा हुआ है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कोरोना के बाद लोगों में बढ़ गई डायबिटीज, अब आंखों को बना रही है अंधा। जी हां दोस्तों, कोरोना महामारी के बाद से विश्व और भारत में डायबिटीज के पीड़ित मरीजों की संख्या बढ़ रही है। वहीं अब डायबिटीज पीड़ित मरीजों में एक और बीमारी तेजी से सामने आ रही है और वह है आंखों में बढ़ता अंधापन। जी हां दोस्तों, भारत में कोविड के बाद से आंख की गंभीर बीमारी डायबिटी, डायबिटिक रेटिनोपैथी के केसों में भी बढ़ोतरी देखी गई है। इस बीमारी में मरीजों में अंधेपन की समस्या पैदा हो जाती है और अगर इलाज न कराया जाए तो धीरे धीरे आंख की रोशनी पूरी तरह चली जाती है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों की माने तो 2025।
तक रेटिनोपैथी नाम की क्रोनिक डिजीज से पीड़ितों की संख्या कई गुना बढ़ने की आशंका है। एंडोक्राइन सोसाइटी ऑफ इंडिया के पूर्व अध्यक्ष और करनाल स्थित भारतीय अस्पताल के जाने माने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट डॉक्टर संजय कारला बताते हैं कि भारत में इस समय डायबिटीज के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। फिलहाल देश में 7.7 करोड़ लोग डायबिटीज से पीड़ित हैं। वहीं कुछ राज्यों में तो यह सामान्य जीवन का हिस्सा बन चुकी है। आज यह बीमारी खांसी जुकाम की तरह लोगों के साथ साथ चल रही है, जबकि कोरोना ने इस बीमारी को घर घर तक पहुंचाने का काम किया। आज सिर्फ शहरों में ही नहीं बल्कि गाँव में भी टाइप टू और टाइप वन डायबिटीज के मरीज मिल रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, खुलेआम मौत की सजा देने को लेकर तालिबान ने बदला अपना स्टाइल, जारी किया नया फरमान। जी हां दोस्तों, अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज तालिबान ने देश के सभी अधिकारियों को दोषियों को खुले में मौत की सजा देने से बचने का आदेश दिया है। तालिबान ने कहा है कि जब तक टॉप कोर्ट ऐसा करने का ऑर्डर न दे तब तक लोकल अधिकारी अपराधियों को खुले में सजा देने से परहेज करें। सहयोगी वेबसाइट वियोन के मुताबिक तालिबान के प्रवक्ता ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि मंत्रिमंडल ने दोषियों की सजा पर अहम फैसला किया है। जब तक सुप्रीम कोर्ट की ओर से दोषी को सार्वजनिक रूप से सजा दिए जाने का आदेश न हो तब तक स्थानीय अधिकारी किसी को भी सार्वजनिक रूप से सजा न दे। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि अब अगर किसी दोषी को सजा दी जाएगी तो लोगों को उसके अपराध के बारे में भी बताया जाएगा, जिससे बाकी लोग उस तरह की गलती करने की कोशिश न करें। इससे पहले अफगानिस्तान की सत्ता पर कब्जा जमाते ही तालिबान ने लोगों में खौफ भरने के लिए कईयों को पकड़कर सार्वजनिक रूप से फांसी पर लटका दिया था। मारे गए लोगों के परिवारों को यह भी नहीं बताया गया कि उनकी हत्या क्यों की गई। तालिबान के इस वहशियाना तरीकों पर दुनिया के तमाम देश चिंता और आपत्ति जताते रहे हैं। इसी से डरकर तालिबान ने अब यह फैसला किया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राहुल गांधी ने बताया जब चरणजीत सिंह चन्नी को सीएम बनने के लिए किया था फोन तो वह रोने लगे थे। जी हां दोस्तों, कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में आज वायनाड से सांसद राहुल गांधी ने एक बड़ा खुलासा किया। उन्होंने कहा कि जब वह पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी को सीएम बनने के लिए फोन करे किए तो वह फोन पर ही रो पड़े थे। राहुल ने कहा कि वह चाहते हैं कि अगर किसी दलित या महिला को मुख्यमंत्री बनाया जाए तो उन्हें रोना न पड़े। इसी बीच सीडब्ल्यूसी की बैठक में चन्नी ने भी राहुल को जल्द से जल्द पार्टी अध्यक्ष बनाने की मांग कर डाली। सीडब्ल्यूसी की बैठक में वरिष्ठ नेताओं के अध्यक्ष बनने के अनुरोध पर राहुल गांधी ने कहा कि वो इस पर विचार करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें पार्टी नेताओं से विचारधारा के स्तर पर स्पष्टता की जरूरत है। कुछ नेताओं ने कहा कि चुनाव तक उन्हें कार्यकारी अध्यक्ष बनाया जाए। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 2019 के आम चुनाव में हार की जिम्मेदारी लेते हुए राहुल गांधी ने अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद से सोनिया गांधी पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष है। इसके बाद दोस्तों अब जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस महामारी यानी कि कोरोना महामारी की ताजा स्थिति। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी से संक्रमितों का आंकड़ा 22 करोड़ को पार कर गया, जबकि मरने वालों की संख्या 46 लाख के पार है।
सबसे ज्यादा प्रभावित देशों की बात की जाए तो उनमें America, India, Brazil, United Kingdom, Russia, Turkey, France, Iran, Argentina आदि देशों का नाम आता है। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं क्या है भारत के हालात, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात। दोस्तों भारत में इस वक्त तक इस महामारी से मरने वालों की संख्या साढ़े चार लाख को पार कर गई है, जबकि कुल मामलों की संख्या तीन करोड़ चालीस लाख तिरपन हजार के पार है। सबसे ज्यादा प्रभावित राज्यों की बात की जाए तो उनमें महाराष्ट्र, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, दिल्ली, ओडिशा, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश आदि राज्यों का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं क्या है अगली बड़ी खबर। आतंकियों ने फिर बहाया बेगुनाहों का खून, दो गैर कश्मीरियों की गोली मारकर की हत्या। जी हां दोस्तों, आतंकवादियों ने एक बार फिर कश्मीर में खूनी खेल खेलते हुए दो बेगुनाहों की हत्या कर दी। दोनों लोग गैर कश्मीरी थे और रोजगार के लिए कश्मीर गए थे। सुरक्षा बलों ने इलाके को घेरकर तलाशी अभियान शुरू कर दिया है। कश्मीर जोन के आईजी विजय कुमार ने बताया कि आतंकवादियों ने शनिवार को गैर कश्मीरी दो मजदूरों पर हमला किया। इनमें से एक हमला श्रीनगर में गोलगप्पे बेचने वाले अरविंद कुमार शाह पर किया गया। इस हमले में अरविंद कुमार की मौत हो गई। वे बिहार के बांका जिले के रहने वाले थे। वहीं दूसरा हमला पुलवामा जिले में बिजली का काम करने वाले सगीर अहमद पर किया गया। वह यूपी के रहने वाले हैं। घटना के बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां उनकी मौत हो गई। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, नवजोत सिंह सिद्धू ने वापस लिया अपना इस्तीफा, राहुल गांधी से मुलाकात के बाद हुआ फैसला। जी हां दोस्तों, पंजाब कांग्रेस में छिड़े सियासी घमासान का अब अंत होता दिख रहा है। दिल्ली में राहुल गांधी से मुलाकात के बाद नवजोत सिंह सिद्धू ने अपना इस्तीफा वापस ले लिया। मुलाकात के बाद सिद्धू ने कहा कि मैंने अपनी चिंताओं के बारे में राहुल गांधी को बता दिया है और मेरी चिंताओं का समाधान अब हो गया है। जानकारी के मुताबिक सिद्धू अब पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहेंगे। हरीश रावत ने राहुल गांधी और सिद्धू की मुलाकात के बाद कहा कि उन्होंने अपनी चिंताएं राहुल गांधी के सामने रख दी है और भरोसा दिलाया कि वह अपना इस्तीफा वापस ले लेंगे। इसके साथ ही उन्होंने पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी संभालते रहने का भरोसा भी दिया है। रावत ने कहा कि हमारे लिए इस्तीफा मैटर अब खत्म हो चुका है, क्योंकि सिद्धू ने अपनी तरफ से कहा कि मैं पहले भी पार्टी के प्रेसिडेंट की तरह काम कर रहा हूं और आगे भी करता रहूंगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आईआरसीटीसी टूर पैकेज। आईआरसीटीसी दे रहा है वैष्णो देवी घूमने का शानदार मौका, खाना रहना सब होगा फ्री। जी हां दोस्तों, भारतीय रेलवे अपने यात्रियों के लिए फिर खास ऑफर लाया है। अगर आप भी माता वैष्णो देवी की यात्रा करना चाहते हैं तो आपके पास शानदार मौका है। इस ऑफर के तहत आप सस्ते में माता वैष्णो देवी का टूर कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों, आईआरसीटीसी टूरिज्म पर्यटन इस बार वैष्णो देवी के लोकप्रिय मंदिर में तीन रात और चार दिन के टूर पैकेज को लेकर आया है। मां वैष्णो देवी का मंदिर देवी शक्ति और श्रद्धा का प्रतीक है। माता रानी का दरबार लगभग बावन हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। ये कटरा से 12 किलोमीटर दूर है। आईआरसीटीसी की तरफ से मां के दर्शन के लिए बेहद कम खर्च में टूर पैकेज को तैयार किया गया है। दोस्तों, इस टूर पैकेज की कीमत की बात की जाए तो यह पाँच हज़ार सात सौ पंचानवे रुपये प्रति व्यक्ति से शुरू हो जाता है, जिसके अंदर आपका रहना, खाना, आना जाना सब कुछ आ जाता है। दोस्तों, अगर आप भी इस टूर पैकेज में इंटरेस्टेड हैं तो इसकी ज़्यादा जानकारी आप आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर ले सकते हैं और वहीं से इसको बुक भी किया जा सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पूर्वांचल को बड़ा तोहफा देंगे प्रधानमंत्री मोदी, भगवान बुद्ध की धरती से देंगे यह संदेश। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 20 अक्टूबर को यूपी के कुशीनगर जिले के दौरे पर जा रहे हैं। पीएम मोदी वहां पहुंचकर कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। आपकी जानकारी के बता बता दें, कुशीनगर यूपी का तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा। यूपी में इसके अलावा दो और इंटरनेशनल एयरपोर्ट अयोध्या और जेवर पर काम चल रहा है। दोस्तों 20 अक्टूबर की सुबह 11 बजे जब मोदी कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे तो इस मौके पर कई देशों के राजदूत और श्रीलंका का एक विशेष प्रतिनिधिमंडल भी मौजूद रहेगा। दरअसल कुशीनगर भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली है, इसलिए बौद्ध धर्म के लोगों के लिए यह सबसे प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक है। बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग कुशीनगर जरूर जाते हैं। कुशीनगर का इंटरनेशनल एयरपोर्ट उन लोगों के लिए खास सौगात है जो देश दुनिया से भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली पहुंचना चाहते हैं। तो दोस्तों यह थे आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत के पहले गृह मंत्री का नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं भारत के पहले गृह मंत्री का नाम तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।